नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? NCERT class 11th physical geography की किताब चल रही है और उसके चैप्टर नंबर 11 पे हम लोग पहुंच चुके हैं, WATER IN THE ATMOSPHERE। एक कंसेप्ट मैंने पिछले चैप्टर में आपसे बहुत बात किया कि मान लीजिए ये है पहाड़, अब ये पहाड़ का विंडवर्ड साइड है, ये लीवर्ड साइड है। इस विंडवर्ड साइड पे जो रेन बियरिंग विंड्स होती हैं, जो मॉइस्चर लेडन विंड्स होती हैं, वो टक्कर मारती हैं। साउथ वेस्ट मानसून बहुत ढंग से अब तक पढ़ा चुका हूं आपको, पहले की वीडियोस देखी हैं, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो होता यह है कि ये विंड्स ऊपर जाती हैं, ऊपर जाती हैं तो ये गर्म से ठंडी होती हैं, ठंडी होती हैं तो कंडेंसेशन होता है और फिर प्रेसिपिटेशन होता है। ये मैंने आपको बताया था। अब ये जो पर्टिकुलर फिनोमिना मैंने आपको बताया था, इसके पीछे का अगर साइंटिफिक बेसिस आपको नहीं समझ में आया तो वो आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में समझ में आ जाएगा। और यही इस पर्टिकुलर वीडियो का सार है, WATER IN THE ATMOSPHERE। ठीक है, एक्चुअली में वैसे तो मैंने आपको बस ये बताया कि हाँ भाई precipitation, condensation, relativehumidity, absolutehumidity, वैसे बहुत से कंसेप्ट्स हैं इस चैप्टर में, बट बस पिछले चैप्टर से थोड़ा कोरिलेट किया, इसलिए ये पर्टिकुलर एग्जांपल मैंने आपको बताया। वैसे तो बहुत कुछ है यहाँ पे जानने को WATER IN THE ATMOSPHERE के बारे में। शुरुआत कैसे करते हैं? बिल्कुल बेसिक से। हवा, हमारे चारों तरफ जो हवा है उस हवा में नमी है, इस नमी को आप मॉइस्चर भी बोलते हो और इस मॉइस्चर को आप लोग वाटर वेपर भी बोलते हो। वाटर वेपर क्या है? एच टू ओ, यानी पानी का गैशियस फॉर्म। अब हवा में कितना वाटर वेपर होगा ये डिपेंड करता है। जैसे फॉर एग्जांपल किसी हवा में 0% वाटर वेपर भी हो सकता है बाई वॉल्यूम और 4% भी हो सकता है। तो water vapour varies from four, zero percent to four percent by volume of the atmosphere. मतलब एटमॉस्फेयर में जितनी भी हवा है उसमें जो वाटर वेपर का कंटेंट है वो 0 से 4% के बीच में हो सकता है, यानी पानी का मॉइस्चर का जो कंटेंट है वो 0 से 4% के बीच में हो सकता है। और ये मॉइस्चर का कंटेंट, ये वाटर वेपर का कंटेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यहाँ पे जो पानी है वो हमारे एटमॉस्फेयर में तीन फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है। एक फॉर्म है गैशियस फॉर्म, एक फॉर्म है लिक्विड फॉर्म और एक फॉर्म है आपका सॉलिड फॉर्म। ये आइडेंटिफाई करना ज्यादा मुश्किल नहीं है। तो भैया गैशियस फॉर्म तो भाई वाटर वेपर आपका गैशियस फॉर्म है, सॉलिड फॉर्म तो भाई आइस, स्नो, ये सब आपका सॉलिड फॉर्म है, और लिक्विड फॉर्म तो भाई इतना ओशन, इतनी नदियां, ये सब क्या है, लिक्विड फॉर्म है। ठीक है भाई, ये जो मॉइस्चर होता है एटमॉस्फेयर में, it is derived from water bodies through evaporation from plants through transpiration. तो पानी बॉडीज हैं, पॉन्ड है, रिवर्स है, ओशन है, इनमें इवेपोरेशन होगा, पानी ऊपर उठेगा। ये पानी की सरफेस है, इसमें गर्मी पड़ेगी, गर्मी के चलते जो पानी की ड्रॉपलेट्स हैं वो मॉइस्चर में कन्वर्ट होंगी और ऊपर उठेंगी, तो ये इवेपोरेशन हो गया। दूसरा ट्रांसपिरेशन भी होता है। ट्रांसपिरेशन क्या है कि मान लीजिए कोई पेड़ पौधा लगा हुआ, उसकी ये पत्तियां हैं, उन पत्तियों में छोटे छोटे पोर्स होते हैं। अब क्या होता है कि ये जो प्लांट होता है, ये प्लांट की रूट्स सॉइल के अंदर होती हैं और सॉइल में आपको पता है मॉइस्चर होता है, पानी होता है। रेगुलरली हम लोग प्लांट्स को पानी भी देते हैं अपने घर में, अगर आप घर में पेड़ पौधे वगैरह होंगे तो। तो इस सॉइल से ये जो मॉइस्चर होता है वो मॉइस्चर इस प्लांट की स्टेम से होता हुआ, पत्तियों से होता हुआ इवेपोरेट करके एटमॉस्फेयर में चला जाता है। इस पर्टिकुलर प्रोसेस को आप बोलते हो ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन मैंने आपको साइंस की किताब में समझाया है, NCERT में। आप नवे की छठे से लेके मैं सातवें तक की एनसीईआरटी डिस्कस कर चुका हूं। किस वाले में मैंने समझाया मुझे याद नहीं, साइंस की किताब में, बट ट्रांसपिरेशन के बारे में मैंने पहले बात की और यहाँ पे भी आपको बता दिया कि भैया सॉइल में जो पानी की क्वांटिटी है वो मॉइस्चर आपका प्लांट के स्टेम में पहुंचेगा, स्टेम से वो लीव्स में जाएगा, लीव्स में जो ओपन पोर्स होते हैं उससे वो इवेपोरेट करके एटमॉस्फेयर में चला जाएगा। इस पूरे के पूरे प्रोसेस को आप क्या बोलते हो? ट्रांसपिरेशन बोलते हो। तो ट्रांसपिरेशन के चलते, इवेपोरेशन के चलते कंटिन्यूअस एक्सचेंज चलता है वाटर का एटमॉस्फेयर में, ओशंस में और कॉन्टिनेंट्स में। तो कॉन्टिनेंट्स, ओशंस, एटमॉस्फेयर। कॉन्टिनेंट पे आपको पता है कि भाई पेड़ पौधे होते हैं, पॉन्ड्स होते हैं, रिवर्स होती हैं, सब तो कॉन्टिनेंट पे ही है। ओशंस तो पानी की बॉडी हो गई, एटमॉस्फेयर हवा। तो इन सब जगहों पे आपका लगातार पानी का प्रोसेस चल रहा है और वो प्रोसेस किन किन प्रोसेस से जुड़ा हुआ है? इवेपोरेशन से, ट्रांसपिरेशन से, कंडेंसेशन से, प्रेसिपिटेशन से। ये प्रोसेसेस हम लोग यहाँ पे बहुत ढंग से समझेंगे और इस पीछे की साइंस को भी हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे एक टर्म निकल के आ रहा है humidity. What is actually humidity? देखिए, किसी एयर में, किसी हवा में कितनी नमी है, कितना वाटर वेपर है, ये डिसाइड करेगा कि उस हवा में Humidity कितनी है। मतलब कि amount of water vapour present in the air, it is known as humidity. अब Humidity, जैसे कि आप बोलते हो हवा में बहुत नमी है, बहुत ज्यादा Humidity, अक्सर कर हम लोग बातचीत में भी बात करते हैं यार बहुत Humidity है। हवा में जब Humidity ज्यादा होती है ना तो हम लोग अनकंफर्टेबल फील करते हैं। क्यों अनकंफर्टेबल फील करते हैं, ये मैंने बहुत बार पहले आपको बताया है कि जब हवा में नमी कम होती है तो क्या होता है कि वो हमारे पसीने को सोख लेती है, हमारी बॉडी के जो फ्लूइड्स हैं उनको सोख लेती है, तो हमारे पास कूलिंग इफेक्ट आता है। हमारी बॉडी में जो बाहर पसीना निकल रहा होता है, जो गर्म होता है, तो कम Humidity वाली हवा उसको फिर भी एक बार को सोख लेगी। तो लखनऊ और ये जहाँ पे जो कोस्टल इलाके नहीं है, कॉन्टिनेंटल इलाके नहीं है, वहां पे हवा में ज्यादा Humidity नहीं होती है। तो गर्मी में अगर आप पंखा भी चलाओगे या कूलर भी चलाओगे तो भी थोड़ी आपको राहत मिलेगी, सांस मिलेगी। लेकिन अगर आप वहीं पे ये इधर आ जाते हो, कोस्टल इलाकों में आ जाते हो, चेन्नई, मुंबई साइड, गुजरात साइड पहुंच जाते हो, तो वहां पे सिर्फ कूलर से आपका काम नहीं चलेगा, क्योंकि वहां की हवा में Humidity ज्यादा है। कूलर वही ज्यादा Humidity वाली हवा आपके भेजेगा और आपका जो पसीना होगा ऑलरेडी उस हवा में Humidity ज्यादा होगी, मॉइस्चर ज्यादा होगा, वो आपका मॉइस्चर खींच नहीं पाएगा। तो ये मैंने पहले भी समझा रखा है, एक बार फिर से आपको बोल दिया। इसलिए Humidity हमको परेशान करती है। ये पूरा मैकेनिज्म अभी मैं आपको समझाता हूं। एक्चुअली में पहले हम ये समझते हैं कि Humidity को क्वांटिटेटिवली एक्सप्रेस कैसे किया जाता है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया, शेयर कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। देखिए अभी प्रीलिम्स तक हो सकता है मैं ज्यादा डाउट्स के जवाब ना दे पाऊं, रीजन बीइंग मेरा फोकस आपका सिलेबस खत्म करने पे है। अगर आप हेल्प करना चाहो तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हो, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करके भी आप हेल्प कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और telegram group जरूर ज्वाइन कर लीजिए। डेली के बेसिस पे आपको जो भी मेरे करंट के पीडीएफ होते हैं, जो इंपॉर्टेंट लेक्चर्स में अपलोड करता हूँ, उसकी पीडीएफ मैं आपको telegram group में प्रोवाइड कर देता हूँ। Harshit Dwivedi dot com website पे जाके आप डेली के बेसिस पे करंट अफेयर्स पढ़ भी सकते हैं। तो वापस आ जाते हैं Humidity पे।
What is absolutehumidity? The actual amount of water vapour present in the atmosphere is known as absolutehumidity. Atmosphere में actual amount of water vapour कितना प्रेजेंट है इसको आप absolutehumidity बोलते हो। मतलब कि एक हवा में एक जगह पे कितनी नमी है इसको आप absolutehumidity बोलोगे। इसको टेक्निकल भाषा में कैसे डिफाइन किया जाता है? It is the weight of water vapour per unit volume of air and is expressed in terms of grams per cubic metre. मतलब पानी का वजन, वाटर वेपर का वजन per unit volume of air, मतलब एक यूनिट वॉल्यूम ऑफ एयर में कितना वेट है वाटर वेपर का, इसको आप Humidity बोल सकते हो, या फिर ग्राम्स पर क्यूबिक मीटर में भी इसको एक्सप्रेस किया जाता है। मतलब कि एक यूनिट वॉल्यूम ऑफ एयर में कितना नमी है ये मेजर करता है आपका absolutehumidity. समझ गए? तो absolutehumidity ऑब्वियसली बात है अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग होगी। जैसा कि मैंने बताया कॉन्टिनेंटल इलाकों में, लखनऊ में, कानपुर जैसी जगहों पे Humidity अलग होगी, मुंबई, गुजरात, अंडमान, इन सब जगहों पे आप चले जाओगे Humidity अलग होगी। समुद्र के इलाकों के पास या फिर कॉन्टिनेंटल इलाकों में भी जगह-जगह पे Humidity अलग-अलग होती है। डिपेंड करता है आसपास कितने वाटर रिसोर्सेज हैं, कितने पेड़ हैं, बहुत सारे फैक्टर्स पे Humidity डिपेंड करती है। ठीक है, तो किसी भी पर्टिकुलर जगह की हवा में per unit volume of air कितना पानी का वजन है, कितना वाटर वेपर का वजन है, यह बताता है आपको absolutehumidity. ठीक है भाई, अब ये एक पॉइंट हो गया absolutehumidity की कंडीशन आपको समझ में आ गई क्या है absolutehumidity. मतलब किसी एक पर्टिकुलर जगह की हवा में पर यूनिट वॉल्यूम में कितना वजन है वाटर वेपर का, वो absolutehumidity एक बात हो गई। अब दूसरी बात करते हैं, the ability of the air to hold water vapour depends entirely on its temperature. The absolutehumidity differs from place to place on the surface of the earth. The percentage of moisture is present in the atmosphere as compared to its full capacity at a given temperature is known as relativehumidity. एक एक करके लाइन को समझते हैं। एक चीज समझ लीजिए, पानी कितनी Humidity पकड़ सकती है, पानी कितना सॉरी हवा कितनी Humidity पकड़ सकती है, हवा कितना मॉइस्चर पकड़ सकता है। पानी में गलती से बोल गया, हवा की बात कर रहा हूं। तो हवा कितना मॉइस्चर पकड़ सकता है, हवा कितना वाटर वेपर पकड़ सकता है, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि हवा का टेम्परेचर कितना है। तो अगर हवा ठंडी है, हवा का टेम्परेचर कम है, तो वो ज्यादा वाटर वेपर मॉइस्चर नहीं पकड़ पाएगी, और अगर हवा गर्म है तो वो ज्यादा वाटर वेपर मॉइस्चर पकड़ पाएगी। If the air is warm, उसकी कैपेसिटी मॉइस्चर पकड़ने की ज्यादा होगी, और अगर हवा कंपैरेटिवली ठंडी है तो उसकी कैपेसिटी मॉइस्चर पकड़ने की, वाटर वेपर पकड़ने की कम होगी। तो गर्म हवा ज्यादा मॉइस्चर पकड़ सकती है, ठंडी हवा कंपैरेटिवली कम मॉइस्चर पकड़ सकती है। ठीक है, ये एक पॉइंट समझ में आ गया आपको। अब यहां पे आते हैं relativehumidity की concept. What is actually relativehumidity? ये एक एक कंसेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। relativehumidity को absolutehumidity के साथ कभी भी कंपेयर मत करिएगा। तो क्या होती है relativehumidity? Relativehumidity relative है, मतलब दो चीजों को कंपेयर कर रही है। तो यहां पे एक चीज हो जाएगी न्यूमरेटर और एक चीज हो जाएगी डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर में आप क्या रखोगे? डिनोमिनेटर में आप रखोगे maximum moisture retaining capacity of air. किसी एक पर्टिकुलर जगह की हवा में किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे कितनी मैक्सिमम Humidity वो हवा पकड़ सकती है, उसको आप रखोगे डिनोमिनेटर में, और एक्चुअली में उस हवा में कितनी Humidity है एब्सोल्यूट वाली, उसको आप रखोगे न्यूमरेटर में, और ये जो आपका रेशियो निकल के आएगा ये relativehumidity होगी। समझ गए? मतलब किसी, अब यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, आप टेम्परेचर को कांस्टेंट रखो, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया टेम्परेचर के बढ़ने घटने के साथ हवा की मॉइस्चर पकड़ने की कैपेसिटी भी चेंज होती रहती है। अगर हवा का टेम्परेचर ज्यादा है, हवा नेचुरली ज्यादा मॉइस्चर पकड़ लेगी, हवा का टेम्परेचर कम है, हवा नेचुरली कम मॉइस्चर पकड़ेगी। ठीक है, <clears throat> ये शाम को क्रिकेट स्टेडियम्स में आपको ड्यू को दिखने लगती है, क्योंकि टेम्परेचर गिरने लगता है। तो टेम्परेचर गिरने लगता है तो अगर गिर गया टेम्परेचर तो हवा ज्यादा मॉइस्चर पकड़ नहीं पाएगी। तो टेम्परेचर एक लिमिट से ज्यादा जब गिर जाता है तो हवा के अंदर जो मॉइस्चर है ना, वो ड्यू के फॉर्म में आपको घास के ऊपर नजर आने लगेगा, क्रिकेट स्टेडियम के अंदर पत्तियों के ऊपर नजर आने लगेगा। ये ड्यू होती है, वो उस पर हम थोड़ी देर में आने, ड्यू, Dew point, ये सब अभी आगे आने वाले हैं, धीरे धीरे करके देखते हैं। तो relativehumidity में क्या हुआ कि आपने कांस्टेंट टेम्परेचर पे बात की, एक गिवन टेम्परेचर पे बात की, तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर को आपने बेस पे रख लिया, उस टेम्परेचर पे वो हवा मैक्सिमम कितनी Humidity रख सकती है वो आपने डिनोमिनेटर में लिखा, और एक्चुअली में उसने कितनी Humidity रखी है वो न्यूमरेटर में लिखा, और इस रेशियो को आपने क्या बताया, relativehumidity। तो अब इतने लॉजिक से हमको क्या पता चला? इतने लॉजिक से हमको ये पता चला कि टेम्परेचर कांस्टेंट होने पे relativehumidity क्या होगी, और absolutehumidity तो देखिए मैंने बताई दी, ठीक है ना। Absolutehumidity तो एक पर्टिकुलर प्रेशर पे, टेम्परेचर पे, जगह पे भी डिपेंड करती है, और relativehumidity भी चेंज करेगी जगह जगह के साथ, अलग अलग टेम्परेचर पे relativehumidity भी अलग अलग हो जाएगी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि देखिए नेचुरली अगर हवा का टेम्परेचर ज्यादा है तो उसमें नमी भी ज्यादा हो जाएगी। जितना ज्यादा एजिटेटेड हवा होगी, एजिटेटेड मतलब जितना ज्यादा हवा के अंदर एनर्जी है, जितना ज्यादा हवा का टेम्परेचर है, जितना ज्यादा हवा का टेम्परेचर है उतना ज्यादा उस हवा की मॉइस्चर पकड़ने की ताकत है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो अगर टेम्परेचर हवा का ज्यादा है तो उसके मॉइस्चर पकड़ने की ताकत ज्यादा होगी, अगर टेम्परेचर हवा का कम है तो उसके मॉइस्चर पकड़ने की ताकत कम होगी। तो ऑटोमेटिकली अगर टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है तो हवा की relativehumidity बढ़ जाएगी, और अगर टेम्परेचर कम हो जाता है तो हवा की relativehumidity कम हो जाएगी। एक और बात, relativehumidity ओशंस के ऊपर ज्यादा होती है और कॉन्टिनेंट्स के ऊपर कम होती है। अब ये बताना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ओशंस के ऊपर तो relativehumidity ज्यादा होगी ही ना भाई, ओशन के ऊपर मॉइस्चर ज्यादा है, ओशन के ऊपर पानी ही पानी है, अभी पानी पे थोड़ा सा भी गर्मी पड़ेगी तो मॉइस्चर आराम से आ जाएगा। और जो कॉन्टिनेंट इलाके हैं, बिल्कुल अंदरूनी इलाके हैं जो कि समुंदर से दूर हैं, वहां पे ऑटोमेटिकली आपका मॉइस्चर कम हो जाएगा, चूंकि पानी है ही नहीं। आपका इवेपोरेशन लाने को जो थोड़ा बहुत पानी आ रहा है प्लांट वगैरह से आ रहा है, ट्रांसपिरेशन के थ्रू, नदियों के थ्रू, बट वो ट्रांसपिरेशन और नदी वाला पानी ओशन के पानी को टक्कर नहीं दे सकता। ओशन जहां पे होगा वहां पे Humidity ऑटोमेटिकली ज्यादा होगी। तो relativehumidity ओशनिक इलाकों में ज्यादा होगी, कॉन्टिनेंट के इलाकों में कम होगी। प्लस जितना ज्यादा टेम्परेचर उतना ज्यादा हवा की मॉइस्चर को रिटेन करने की ताकत, उतनी ज्यादा relativehumidity।
ओके, अब अगला कंसेप्ट, एक हवा सैचुरेटेड कब कहलाती है? जब किसी हवा के अंदर मॉइस्चर पूरी फुल कैपेसिटी तक आ जाए किसी एक गिवन टेम्परेचर पे, तो उसको आप सैचुरेटेड बोलते हो। फॉर एनी गिवन टेम्परेचर, किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे किसी हवा की मॉइस्चर रिटेनिंग कैपेसिटी मैक्सिमम हो जाए तब उस हवा को सैचुरेटेड बोला जाता है। ठीक है, तो एक हवा है, ठीक है ना, हवा का एक पर्टिकुलर टेम्परेचर है, उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जो उसकी मैक्सिमम मॉइस्चर रिटेंशन कैपेसिटी होगी, अगर वो पूरी की पूरी कैपेसिटी पूरी कर लेती है वो हवा, मतलब मैक्सिमम मॉइस्चर उसने कंटेन कर लिया, अब इससे ज्यादा तुमने मॉइस्चर दिया तो वो तो ड्यू आ जाएगा या क्लाउड बन जाएगा, कुछ हो जाएगा। तो मैक्सिमम जो रिटेंशन कैपेसिटी होती है किसी एक हवा की किसी एक पर्टिकुलर गिवन टेम्परेचर पे, अगर वो मीट हो जाती है तब बोला जाता है कि हवा इज सैचुरेटेड। ठीक है, इसका मतलब क्या है? मतलब अगर हवा सैचुरेटेड फेज में पहुंच गई तो what it means, it means कि अब उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे वो हवा एडिशनल अमाउंट ऑफ मॉइस्चर नहीं पकड़ सकती, अब वो उसको और रिटेन नहीं कर सकती। मतलब उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे वो हवा additional amount of moisture retain नहीं कर सकती। और फिर क्या बोला जा रहा है? The temperature at which saturation occurs in a given sample of air is called dew point. अब ये Dew point बहुत समझना जरूरी है यहाँ पे। मतलब कि क्या है? सिंपल मतलब है कि भाई हवा में इतना मॉइस्चर आ चुका है कि अब वो और मॉइस्चर नहीं पकड़ सकती। और यहाँ पे टेम्परेचर आपको कांस्टेंट रखना पड़ेगा, किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के लिए आप बात कर सकते हो। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि टेम्परेचर ज्यादा तो Humidity ज्यादा, टेम्परेचर कम तो Humidity कम। लेकिन किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जो हवा है अगर वो मैक्सिमम लेवल पे पहुंच जाएगी तो वो हो गई सैचुरेटेड और वो हो गया उसका Dew point. मतलब अब इसके बाद अगर तुमने मॉइस्चर बढ़ाया तो भाई जो मॉइस्चर है एक्स्ट्रा है वो पानी के फॉर्म में, ड्यू के फॉर्म में या फिर क्लाउड के फॉर्म में, फॉग के फॉर्म में आपके सामने आने लगेगा। तो temperature at which saturation occurs in a given sample of air it is known as dew point. इसको एक और तरीके से समझिए। मान लीजिए हवा का टेम्परेचर ज्यादा था, उसके अंदर कुछ और मॉइस्चर था, तो अभी उस हवा की जो आप कह सकते हो Humidity पकड़ने की ताकत थी वो ज्यादा थी। अब एकदम से मान लीजिए रात हुई और जब रात हुई तो टेम्परेचर गिरा। अब टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है एक हवा की मॉइस्चर पकड़ने की कैपेबिलिटी। तो जब टेम्परेचर गिरा तो कोई एक पर्टिकुलर टेम्परेचर ऐसा आएगा जिस समय पे वो हवा सैचुरेटेड हो जाएगी। चूंकि आपको पता है कि जब हवा का टेम्परेचर ज्यादा है तो मॉइस्चर रिटेन करने की कैपेसिटी ज्यादा है, बट जब टेम्परेचर गिरना शुरू हुआ तो मॉइस्चर रिटेन करने की कैपेसिटी भी कम होनी शुरू हुई। समझ गए बात को? तो जब टेम्परेचर गिरा तो जो पहले एग्जिस्टेंट मॉइस्चर था जो कि ज्यादा टेम्परेचर वाली हवा के लिए कम था, सैचुरेटेड नहीं बना रहा था हवा को, लेकिन अब चूंकि टेम्परेचर गिर रहा है तो कोई तो एक ऐसा पर्टिकुलर टेम्परेचर आएगा जिस पे हवा सैचुरेटेड हो जाएगी। मतलब उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे अब additional amount of moisture hold नहीं हो सकता, वो पर्टिकुलर टेम्परेचर ही आपका Dew point कहलाता है।
समझ गए आप बात को? तो ये है आपका Dew point. तो आई होप आपको Dew point समझ में आ गया हो, आपको absolutehumidity समझ में आ गया हो, आपको relativehumidity समझ में आ गई हो। ओके, आपको Saturation क्या होता है ये भी समझ में आ गया। एक और चीज, Dew point फिर से बोल देता हूं, टेम्परेचर जब गिरेगा तो Dew point जल्दी आ जाएगा, बस इस पॉइंट को समझ जाओ। चूंकि अब हर हवा में थोड़ी बहुत नमी तो है ही, अभी कुछ हवा ऐसी होती है जो बिल्कुल ड्राई होती है, रेगिस्तान में चले जाओ, थार डेजर्ट में भाई बिल्कुल ही आप कह सकते हो ना के बराबर Humidity होती है हवा में, क्योंकि वहां पानी है ही नहीं तो इवेपोरेशन होगा क्या, ना वहां प्लांट्स है, ना पानी है, ना पेड़ है, पूरा रेगिस्तान है, तो हवा तो वहां ड्राई होगी। तो भाई सीधी बात है, अब, अब रेगिस्तान की बात मत करो, मान लो आप एलुवियल प्लेन्स में आ जाओ हमारे गंगा बिहार के इलाकों में, तो वहां पे हवा में थोड़ी तो नमी है, लेकिन मान लो एकदम से रात हुई ठंडी हुई, तो वो जो थोड़ी बहुत नमी भी थी ना, वो ठंडी हवा के साथ कभी ना कभी Saturation की फेज में पहुंचेगी। कभी ना कभी एक फेज ऐसा आएगा, एक ऐसा टेम्परेचर आएगा उस हवा का जिस समय पे उस हवा में मॉइस्चर लेवल मैक्सिमम अमाउंट पे होगा, उसको आप बोलोगे Saturation, और वही टेम्परेचर आपका Dew point बन जाएगा। क्योंकि उसके बाद ड्यू बननी शुरू हो जाएगी, उसके बाद जो एक्सेस मॉइस्चर है वो हवा हैंडल नहीं कर सकती। आई होप आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया हो। जल्दी अगली वीडियो में मिलेंगे।